नमस्कार मित्रों, राशि रत्नों की हमारी श्रृंखला में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं शुक्र ग्रह के रत्न ओपल के बारे में। ओपल रत्न दिखने में एक बहुत ही शानदार रत्न है, बहुत ही चमत्कार रत्न है। इसकी सतह पर बहुत ही सुंदर सतरंगी आभा नजर आती है। दोस्तों, अगर आपके दाम्पत्य जीवन में सुख नहीं मिल पा रहा है, अगर आप कला के क्षेत्र से जुड़े हैं, अगर आप सौंदर्य प्रसाधन के क्षेत्र से जुड़े हैं, अगर आप ज्वेलरी के व्यापार से जुड़े हैं, आप कपड़े के संबंधित व्यापार से जुड़े हैं, यदि आप किसी तरह के भी विलासिता से संबंधित व्यवसाय से जुड़े हैं, यदि आपका व्यवसायिक क्षेत्र महिलाओं से संबंधित है और आपको अपने कार्य क्षेत्र में सफलता प्राप्त नहीं हो पा रही है, तो मित्रों कहीं ना कहीं आपकी जन्मपत्री में शुक्र ग्रह कमजोर है और शुक्र ग्रह को बल प्रदान करने के लिए हीरा रत्न धारण किया जाता है। किंतु हीरा रत्न बहुत ही अधिक महंगा होने के कारण अधिकतर हीरा रत्न की जगह हीरे के उपरत्न ओपल को धारण किया जाता है। किंतु मित्रों, ओपल हीरे का उपरत्न होने के बावजूद भी किसी भी तरह से हीरे से कम प्रभावित नहीं होता, अपितु कई बार तो इसका प्रभाव हीरे रत्न से भी अधिक होता है, हीरे से भी अधिक प्रभावशाली माना जाता है। दोस्तों, अगर हम बात करें बड़े बड़े फिल्मी सितारे जैसे अमिताभ बच्चन, ऐश्वर्या राय बच्चन, कपिल शर्मा ने ही नहीं बल्कि कई बड़े राजनीतिक नेताओं ने, व्यापारिक जगत की हस्तियों ने भी ओपल रत्न धारण कर रखा है, जिससे यह बात तो साफ होती है कि ओपल रत्न हीरे के मुकाबले किसी भी तरह से कमजोर नहीं या कम प्रभावशाली नहीं है। दोस्तों, एक बार फिर हमारा आपसे वादा है कि अगर आपने हमारा यह वीडियो पूरा अंत तक देखा तो इस वीडियो को देखने के बाद में आपको ओपल रत्न से जुड़े आपके सभी सवालों के जवाब प्राप्त हो जाएंगे कि ओपल रत्न किसे पहनना चाहिए, कब पहनना चाहिए, कैसे पहनना चाहिए, किस उंगली में पहनना चाहिए, ओपल रत्न पहनने के फायदे क्या हैं। अगर दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करिए, जिससे भविष्य में रत्नों से जुड़ी कोई भी जानकारी हम आपको प्रदान करें तो वह आप तक पहुंच सके। अगर आप हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, जिससे दूसरों को भी इसका लाभ प्राप्त हो सके, और घंटी का आइकन जरूर दबाएं ताकि हमारी हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो आइए दोस्तों, बिना देर किए शुरू करते हैं ओपल रत्न के बारे में संपूर्ण जानकारी। तो सबसे पहले बात करेंगे कि ओपल रत्न किसे पहनना चाहिए। वृषभ एवं तुला लग्न वालों के लिए ओपल रत्न विशेष फलदायी होता है, क्योंकि यह शुक्र ग्रह की ही राशियां हैं, तो इन्हें तो ओपल रत्न अवश्य ही पहनना चाहिए। दूसरा, कन्या, मकर, कुंभ एवं मिथुन लग्न वाले भी ओपल रत्न पहन सकते हैं, इनके लिए भी ओपल रत्न फायदेमंद होता है। तीसरा, यदि आपके जन्म पत्र में शुक्र ग्रह उच्च का है परंतु कमजोर स्थिति में है तो आपको ओपल रत्न अवश्य धारण करना चाहिए, जिससे आपको उच्च के शुक्र के लाभ प्राप्त हो सके। चौथा, किसी भी तरह की कला के क्षेत्र से जुड़े हुए लोगों को ओपल रत्न फायदेमंद होता है, जैसे चाहे वह फिल्मी कलाकार हो, टीवी कलाकार हो, चित्रकार हो, फोटोग्राफर हो, डांसर हो इत्यादि। सभी कलाकारों को ओपल रत्न अवश्य पहनना चाहिए। यदि आप कपड़े या फैशन डिजाइनिंग से संबंधित कार्य से जुड़े हैं तो आपके लिए ओपल रत्न विशेष फायदेमंद है, आपको ओपल रत्न अवश्य पहनना चाहिए।
यदि आपके दाम्पत्य जीवन का सुख आपको प्राप्त नहीं हो रहा है तो आपको ओपल रत्न अवश्य पहनना चाहिए। यदि आप ज्वेलरी या अन्य किसी भी सौंदर्य प्रसाधन के क्षेत्र से जुड़े हैं तो आपको सफलता प्राप्त करने के लिए ओपल रत्न धारण करना। यदि आपके खर्चे अधिक हैं और आमदनी कम है तो आपको ओपल रत्न धारण करना चाहिए। यदि आपके जीवन में सुख संपन्नता एवं भोग विलासता की वस्तुओं की कमी है, जैसे मकान हो गया, वाहन हो गया इत्यादि, तो आपको ओपल रत्न अवश्य धारण करना चाहिए। जिनका भी दूध या दूध से संबंधित खाद्य पदार्थों का व्यापार है उन लोगों को ओपल रत्न अवश्य धारण करना चाहिए। दोस्तों, हमने जाना कि ओपल रत्न किन्हें धारण करना चाहिए, लेकिन दोस्तों ओपल रत्न धारण करने के फायदे तभी होंगे जब हम एक असली ओपल रत्न धारण करें। अगर आप चाहें तो हमसे भी सर्टिफाइड ओपल रत्न मंगवा सकते हैं। इसके लिए स्क्रीन पर हमारे नंबर दिए हैं, आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आइए अब जानते हैं कि ओपल रत्न किन्हें धारण नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, जिनकी भी जन्म पत्र में शुक्र नीच अवस्था में हो, मारक स्थिति में हो, उन्हें ओपल रत्न नहीं पहनना चाहिए। जिनकी जन्मपत्र में शुक्र ग्रह नीच का हो और वक्री हो, उन्हें तो ओपल भूलकर भी नहीं पहनना चाहिए। जिनके जन्मपत्र में शुक्र ग्रह तीसरे, छठे, आठवें और बारहवें स्थान में हो, उन्हें भी ओपल रत्न नहीं पहनना चाहिए। मेष, कर्क, सिंह, मीन एवं वृश्चिक लग्न वालों को ओपल रत्न नहीं पहनना चाहिए। मित्रों, हमने जाना कि ओपल रत्न किसे पहनना चाहिए और किसे नहीं पहनना चाहिए। आइए अब जानते हैं ओपल रत्न धारण करने के फायदे के बारे में। तो दोस्तों, ओपल रत्न धारण करने के फायदे हैं। सबसे पहला, यदि आपके जन्मपत्र में शुक्र ग्रह उच्च का है और कमजोर स्थिति में है तो ओपल रत्न पहनने से शुक्र ग्रह के लाभ प्राप्त होते हैं। दूसरा, शुक्र से जुड़े हुए सभी व्यवसायों में लाभ पहुंचाता है। तीसरा, धन प्राप्ति के लिए ओपल रत्न धारण करना बहुत ही अधिक फायदेमंद माना गया है। इससे धन संपत्ति में वृद्धि होती है। प्रेम संबंधों में सुधार लाता है ओपल रत्न। दाम्पत्य जीवन से जुड़ी हुई सभी समस्याओं को दूर करता है यह ओपल रत्न। कई प्रकार की शारीरिक बीमारियों को ओपल रत्न दूर करता है, उनसे मुक्ति दिलाता है। मुख्य रूप से सिर, पेट एवं गुप्तांगों से जुड़ी हुई बीमारियों से लड़ने में ओपल रत्न विशेष लाभकारी होता है, विशेष प्रभावकारी होता है। मित्रों, ओपल रत्न धारण करने से भौतिक एवं विलासिता की सुख संपत्तियों में वृद्धि होती है। क्योंकि ओपल रत्न गुरु शुक्राचार्य का रत्न है और शुक्र ग्रह का रत्न है, इसलिए ओपल रत्न धारण करने से ज्ञान एवं शिक्षा के क्षेत्र में भी सफलता प्राप्त होती है। ओपल रत्न धारण करने से शौर्य एवं पराक्रम, मान सम्मान में भी वृद्धि होती है। दोस्तों, अभी हमने जाना ओपल रत्न धारण करने के फायदों के बारे में, किंतु दोस्तों हमें ओपल रत्न धारण करने के फायदे तभी होंगे जब हम एक असली ओपल रत्न धारण करें और पूर्ण रूप से सही विधि विधान से धारण करें। तो दोस्तों, अगर आप चाहें तो हमसे विश्वसनीय लैब द्वारा प्रमाणित ओपल रत्न मंगवा सकते हैं। इसके लिए स्क्रीन पे हमारे नंबर दिए गए हैं, आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। और आइए अब जानते हैं ओपल रत्न धारण करने की संपूर्ण एवं सटीक विधि। तो ओपल रत्न धारण करने की विधि है कि ओपल रत्न को शुक्रवार के दिन शुक्ल पक्ष में प्रातःकाल शुक्र की होरा में पहना जाता है। और अगर शुक्र की होरा के साथ साथ शुक्र ग्रह के नक्षत्र हो तो वह और भी अधिक फायदेमंद रहता है। और शुक्र ग्रह के नक्षत्र हैं भरणी, पूर्वा फाल्गुनी और पूर्वाषाढ़। सर्वप्रथम ओपल रत्न को पंचामृत से शुद्ध करना चाहिए। इसके पश्चात उसे गंगाजल से साफ करना चाहिए। इसके बाद शुक्रदेव के नाम से धूप अगरबत्ती करें। शुक्रदेव के मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए और शुक्रदेव का मंत्र है ओम शुक्राय नमः। इसके पश्चात शुक्रदेव का ध्यान करें, उन्हें पूर्ण श्रद्धा से प्रणाम करें और उनका रत्न ओपल धारण करें। ओपल रत्न को पुरुषों को हमेशा दाहिने हाथ की मध्यमा उंगली में धारण करना चाहिए और महिलाओं को बाएं हाथ की मध्यमा उंगली में धारण करना चाहिए। जिस भी दिन ओपल रत्न धारण करें उस दिन कोई भी ग्रहण या अमावस्या नहीं होनी चाहिए। दोस्तों, अभी हमने जाना ओपल रत्न धारण करने की संपूर्ण विधि के बारे में, लेकिन दोस्तों ओपल रत्न धारण करने के फायदे तभी होंगे जब हम एक असली ओपल रत्न धारण करें। तो आइए जानते हैं क्या है ओपल रत्न के प्रकार और ओपल रत्न की पहचान। तो ओपल रत्न की पहचान और प्रकार के बारे में बात करते हैं तो दोस्तों वैसे तो ओपल रत्न कई प्रकार का पाया जाता है, इसकी कई नस्ल और कई प्रजातियां पाई जाती है। बाजार में तकरीबन तकरीबन 16 तरह का ओपल रत्न पाया जाता है, जिनमें Australian opal, American opal, Ethiopian opal और इसके अलावा black opal, white opal, fire opal, milky opal, honey opal, कई तरह के ओपल पाए जाते हैं। परंतु मुख्य रूप से जो बाजार में मिलता है ओपल वह है एक ऑस्ट्रेलियन ओपल और दूसरा इथोपियन ओपल। ये सबसे अधिक मात्रा में प्रचलित है। ऑस्ट्रेलियन ओपल महंगा आता है, इथोपियन ओपल रत्न थोड़ा सस्ता आता है। वहीं ऑस्ट्रेलियन ओपल रत्न काफ़ी अच्छा और उच्च गुणवत्ता वाला माना जाता है। इसका प्रभाव बहुत अधिक समय तक और बहुत अधिक प्रभावशाली माना जाता है। वहीं इथोपियन ओपल रत्न कुछ समय पश्चात अपना प्रभाव और अपनी गुणवत्ता को खोने लगता है। हमारी आपको राय है कि जब भी आप ओपल रत्न धारण करें तो आप ऑस्ट्रेलियन ओपल रत्न धारण करने की कोशिश करें, किंतु अगर आप चाहें तो इथोपियन ओपल भी धारण कर सकते हैं। दोनों ही अपना प्रभाव दिखाते हैं, दोनों ही अच्छे माने जाते हैं। ये तो हमने बात करी ओपल रत्न के प्रकारों के बारे में, और आइए अब जानते हैं ओपल रत्न की पहचान के बारे में। तो दोस्तों हमेशा की ही तरह हमारी आपको यही राय है कि जब भी आप किसी भी तरह का कोई भी रत्न खरीदें तो वह रत्न हमेशा एक विश्वसनीय व्यक्ति से, विश्वसनीय लैब द्वारा प्रमाणित रत्न ही खरीदें, क्योंकि आजकल बाजार में इतने तरह के नकली रत्न मौजूद हैं कि वर्षों से कार्य करने वाले अनुभवी लोग भी धोखा खा जाते हैं। इसलिए हमारी आपसे प्रार्थना है, विनती है कि जब भी आप कोई भी रत्न खरीदें तो एक विश्वसनीय व्यक्ति से पूर्ण तरह विश्वसनीय लैब द्वारा प्रमाणित रत्न खरीदें। और अगर आप चाहें तो इसके लिए हमसे भी संपर्क कर सकते हैं। स्क्रीन पे हमारे नंबर दिए गए हैं, आप हमसे संपर्क करके एक विश्वसनीय लैब द्वारा प्रमाणित रत्न मंगवा सकते हैं। धन्यवाद।